हेलो फ्रेंड्स, आज अपन एक नया टॉपिक लेके आज आ चुके हैं, genetic variance क्या होता है। genetic variance के बारे में आज अपन काफ़ी कुछ देखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि genetic variance क्या है। Genetic variance ये होता है कि फ्रेंड्स देखिए, एक कोई भी पॉपुलेशन है उसके अंदर अपन को वेरिएंस चेक करना है कि कितना वेरिएशंस है, तो उसके अंदर उसको डिवाइड किया गया है अलग अलग पार्ट में। जैसे Phenotypic variance क्या होता है जो दिखाई देता है, जैसे कोई प्लांट बड़ा है तो उसको देख रहे हैं, या फिर कोई प्लांट छोटा है तो उसको अपन आंखों से दिखाई दे रहा है किसी की फोइलें ज़्यादा है किसी की कम है। तो उसके अंदर जो variation है उसको अपन ने दो इसमें पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक होता है हेरिटेबल वेरिएंस, एक होता है non heritable variance. Heritable variance वो होता है कि जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होता है, नॉन हेरिटेबल वो होता है जो ट्रांसफ़र नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल क्या है कि जैसे Genotypic variance होता है वो हेरिटेबल होता है क्योंकि इसमें जीन्स के द्वारा होता है, और इन्वायरमेंट का होता है वो नॉन हेरिटेबल होता है क्योंकि ये जो है अगली पीढ़ी के अंदर ट्रांसफ़र नहीं होता है। Genotypic variance को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, Additive, Dominance एंड epistasis. इसको आगे डिटेल से देखेंगे कि क्या होता है। सबसे पहले है कि Polygenic variance क्या होता है। Polygenic variance होता है कि जो जेनेटिक्स से हो, एनवायरनमेंट से हो, और एनवायरनमेंट और जेनेटिक के इंटरेक्शन से हो, ये तीनों के इंटरेक्शन जो से होता है वो होता है Polygenic variance. जैसे जीन्स के द्वारा भी हो, एनवायरनमेंट के द्वारा भी हो, और इनके इंटरेक्शंस के द्वारा, इसका अगर समेशन कर दे तो अपन को पता चल जाएगा कि Polygenic variation है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Phenotypic variance क्या होता है। टोटल वेरिएबिलिटी जो होती है वही Phenotypic variance होती है। इसमें बोथ जीनोटाइप्स एंड एनवायरनमेंट के वेरिएशंस को इंक्लूड किया गया है। Variations is the measure in term of the phenotypic variance. ये जो होता है Phenotypic variance होता है। इसके अंदर जेनेटिक्स और एनवायरनमेंट के द्वारा जो वेरिएशंस आता है इसके अंदर काउंट करते हैं अपन। Genotypic variance होता है कि it is the inheritant. Inheritant का मतलब होता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होगा। Genetic variance which is the unaltered by the environment, क्योंकि एनवायरनमेंट से इतना अफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि प्लांट ब्रीडर जो होता है सबसे ज़्यादा यूज इसी का करता है। प्लांट ब्रीडर का बेस ही होता है कि Genotypic variance से वो क्या है आगे ट्रांसफर करे। Measure in the term of the genotypic variance, इसको मेजर करते हैं जेनेटिक टर्म ऑफ वेरिएंस में, ठीक है। इसके अंदर आगे देखेंगे अपने Additive, Dominance, epistasis को अपन डिटेल से पढ़ेंगे आगे क्या होता है। एक होता है Environment variation, जो एनवायरनमेंट से होता है, जो नॉन हेरिटेबल होता है, हमने पीछे ही डिस्कस कर लिया था कि जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर नहीं होता वो होता है नॉन हेरिटेबल। इसको जो है मेजर करते हैं एरर मीन्स ऑफ स्क्वायर से। फिशर ने वापस इसको Genotypic variance को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, इसको अपन देखेंगे। सबसे पहले होता है Additive variance. Additive variance वो होता है कि the difference between the two homozygotes, ठीक है, homozygous of the for a gene, ये होमोजाइगस है, इसके बीच में जो डिफरेंस होता है इसको बोलते हैं अपन जो Additive variance. ये क्या होता है, फिक्सेबल होता है, ठीक है। अब ये फिक्स, इसमें लिखा हुआ है कि ये फिक्सेबल होता है क्योंकि आप इसमें आगे करेंगे अपन अगर नेक्स्ट जनरेशन में जाएंगे तो इसमें क्या है कि फर्दर डिवाइडेशन नहीं होता है। जैसे हेटेरोजाइगस कंडीशन में होता है, इसको अगर अपन आगे क्रॉस करवाएंगे तो क्या होगा, ये अलग अलग मतलब फिनोटाइप्स देगा। पर अगर इसको देख लें तो ये ये इसका वेरिएशन होता है, इसको अगर कितने भी कराएंगे तो आगे कुछ भी इसका नहीं होगा, इसलिए ये फिक्स होता है। अब फिक्स हो गया तो ये बोल रहा है कि selection for the trait govern by the such variance is effective.
क्योंकि जो ट्रेड का जो सिलेक्शन होता है वो इसी के द्वारा आता है। अगर अगर आपने इसके बेस पर अगर कोई ट्रेड सेलेक्ट कर लिया तो वो क्या होगा, आगे फर्दर वापस डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। वापस इसमें जो ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है, ये तीन आ सकते हैं। तो इसमें जो ट्रेड का सिलेक्शन इस पे नहीं करता है, प्लांट ब्रीडर जो सिलेक्शन करता है वो फिक्सेबल्स का ही करता है। जैसे अगर ये करेक्टर अगर कोई दे रहा है तो इसको सेलेक्ट कर लेगा वो एज ए ट्रेड्स, ठीक है। It is due to the lack of dominance. इसके अंदर अगर Dominance होगा, इसके अंदर देखिए इसके अंदर Dominance है, पर इसके अंदर Dominance है क्या, क्योंकि ये दोनों है, इसके अंदर Dominance है क्या, क्योंकि दोनों रिसेसिव है, तो इसके अंदर लैक ऑफ Dominance होता है। It require estimation the narrow sense heritability. इसको एस्टिमेशन किसका करता है, narrow sense heritability. Narrow heritability क्या है सबसे पहले ये देख लेते हैं। Heritability the ratio of the genetic variance to the total variance. जो टोटल वेरिएंस के अंदर जो ओनली genetic variance है, जो जीनोटाइप्स के द्वारा गवर्न है, उसको बोलते हैं हेरिटेबिलिटी, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होती है। इसमें लिखा हुआ है heritability denote the proportions of the phenotypic variance that is due to the genotype. जो जीनोटाइप के द्वारा जो variation है उसको बोलते हैं हेरिटेबिलिटी, ठीक है। Breeding value of an individual is measure by the additive gene effect. GCA is present in a measure of additive gene effect. इसको जो है Additive जीन से ही देखते हैं अपन। दूसरा जो होता है Dominance वेरिएशंस, इसके अंदर होता है इंट्रा एलिलिक इंटरेक्शंस। इंट्रा एलिलिक इसलिए होता है क्योंकि जो ये होता है हेट्रोजाइगस कंडीशन में, इसके बीच में जो इसका जो डेविएशंस होता है वो होता है Dominance वेरिएशंस। अब इसके अंदर देखिए आप इनकम्प्लीट Dominance भी हो सकता है, ओवर Dominance भी हो सकता है, ठीक है। तो इसके अंदर लिखा हुआ है कि एवरेज ऑफ द, इसमें भी लिखा हुआ है एवरेज ऑफ द होमोजाइगस, इसका और इसका एवरेज होता है ये, ठीक है। तो इसको बोलते हैं Dominance variation. इन दोनों का जो होमोजाइगस का जो जो एवरेज होता है वो ये होता है, और इसको जो है इसका डेविएशन जो होता है वो होता है Dominance variation. इसको आगे देखते हैं वापस। It is due to the incomplete, मैंने कहा था इनकम्प्लीट और ओवर Dominance से होता है। Dominance variation is not fixable. ये कहाँ से फिक्सेबल होगा, ये हेट्रोजाइगस कंडीशन में होता है, आपको पता है एवरेज इफेक्ट होता है, तो इसको प्लांट ब्रीडर कभी भी सिलेक्ट नहीं करता है अपने ट्रेड्स के लिए, ठीक है। Selection for the trait control by the dominance variation is not effective, इसमें साफ साफ यही लाइन है। हेट्रोसिस ब्रीडिंग में भी रिवार्डिंग, इसी के जो है कौन पड़ता है हेट्रोसिस ब्रीडिंग। Epistasis variance क्या होता है, इंटर एलिलिक होता है। इंटर एलिलिक मतलब दो एलिल्स होता है। epistasis क्या होता है कि एक जीन होता है जो मतलब एपिस्टेट करता है, मतलब दूसरे को सप्रेस करता है। जैसे अब ये इसमें Dominance कौन सा है, ये करेक्टर Dominance है, तो इसको Dominance होना है, पर epistasis इसको सप्रेस कर सकता है, तो इसके ये ये नहीं आके दूसरा ये आ जाएगा। तो epistasis जीन क्या होती है कि जो अब इसके अंदर Dominance इसकी चलनी है, पर वो उसके ऊपर हाई कमान है, समझ लो ये, ठीक है। तो अब इस ये इसको रेगुलेट करेगी और इसको सप्रेस कर देगी, तो इसके अंदर दो एलील का हो गया, इसलिए इंटर एलिक इंटरेक्शन है। Due to the interaction between two and more genes is represent by the small E, ठीक है। अब इसके अंदर वापस तीन टाइप है, Additive Additive, इसमें interallelic interactions of the both allele are the homozygous condition.
अब देखिए आप इसके अंदर अगर हो जाए एलील्स के अंदर तो इंटरेक्शन इसके बीच में हो रहा है तो क्या दिक्कत आ रही है, क्योंकि इसमें क्या होमोजाइगस कंडीशन में है तो इसमें क्या होता है फिक्सेबल ही रहेगा कैरेक्टर, इसमें कोई भी नहीं होगा। सबसे पहले यही पूछ लेते हैं, लोग सोचते हैं Additive Additive में वापस फिक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर फिक्सेबल होगा, क्योंकि ये दोनों क्या है होमोजाइगस कंडीशन में है बहुत एलील, भले ही इंटर एलीलिक हो। सेकंड के अंदर आता है Additive Dominance, इसके अंदर एक होगा होमोजाइगस कंडीशन में और एक होगा हेटेरोजाइगस कंडीशन में, तो इसके अंदर फिक्सेबल नहीं होता है, ठीक है। इसके अंदर inter allelic interaction, one locus is a homozygous and another locus is a heterozygous. So ये हो गया एक टाइप का, ठीक है, ये रहा, ये भी नॉन फिक्सेबल होता है। अब एक होता है Dominance Dominance, इसके अंदर दोनों हेटेरोजाइगस कंडीशन में होते हैं, ठीक है, दोनों हेटेरोजाइगस कंडीशन में होते हैं। इसके बीच में इंटरेक्शन होगा तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि दोनों होमोजाइगस हेटेरोजाइगस कंडीशन में होंगे तो ये भी जो फिक्सेबल नहीं होगा। तो फिक्सेबल कौन सा होता है, ओनली Additive Additive. तो ये अपना variation था। एक बार वापस क्विक रिवीजन देख लेते हैं कि क्या था। सबसे पहले genetic variance को अपन ने दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक तो हेरिटेबल, एक नॉन हेरिटेबल। हेरिटेबल जो अगली पीढ़ी में ट्रांसफर होता है, नॉन हेरिटेबल नहीं होता है। हीरोटाइप हेरिटेबल होता है वो Genotypic variance होता है। तीन भाग में उसको डिवाइड किया था अपने, Additive, Dominance, epistasis. Polygenic होता है वो होता है कि जो जीनोटाइप से हो, ठीक है, Polygenic variation होता है जीनोटाइप, Environment और Environment और जीनोटाइप के इंटरेक्शंस, तीनों से इसको अपन ने देख लिया था। Phenotypic variance को जो Phenotypic variance के टर्म में मेजर किया जाता है। Genotypic variance इनहेरिटेंट होता है, अगली पीढ़ी में ट्रांसफर होता है, जो सबसे ज़्यादा यूजफुल ये होता है ब्रीडर के लिए। Environment से जो होता है नॉन हेरिटेबल होता है, उससे कोई Environment से फ़र्क नहीं पड़ता है। इसको एरर मीन्स ऑफ स्क्वायर से जो है इसको मेजर करते हैं। Additive इसके अंदर अपने तीन टाइप के देख लेते हैं। एक Additive variance होता है। Additive variance इसके अंदर क्या होता है कि इसमें जो होता है होमोजाइगस कंडीशन में होता है, इसलिए जो कि फिक्सेबल होता है, ठीक है। इसमें लैक ऑफ Dominance अपने इसमें देख लेते हैं, ये फिक्सेबल होता है, इसके अंदर लैक ऑफ Dominance ही नहीं होती क्योंकि ये होमोजाइगस कंडीशन में होता है, इसलिए it require the narrow sense heritability, ठीक है। नैरो सेंस हेरिटेबिलिटी देख लीजिए अपने, हेरिटेबिलिटी क्या होती है कि वो वेरिएशंस का वो पार्ट जो genetic variance से होता है, जो मतलब जिसके द्वारा मतलब हेरिटेबिलिटी अगली पीढ़ी में जाती है। इसके बाद में अपन ने Dominance वेरिएशंस देखा था जो इंट्रा एलीलिक होता है, मतलब इंट्रा एलीलिक मतलब एक ही एलील के बीच में जो हेटेरोजाइगस कंडीशन में होता है इसके अंदर होता है। इसके अंदर अपन ने ये देख लिया था कि इनकम्प्लीट या ओवर Dominance से होता है, ये नॉन फिक्सेबल होता है। epistasis में अपने तीन पार्ट देखे थे। पहले तो ये ध्यान रखना है कि इंटर एलीलिक है क्योंकि दूसरी जीन्स इसको सप्रेस कर रही है, एपिस्टेट कर रही है, और जो जीन जो जो सप्रेस होती है उसको बोलता है हाइपोस्टेट, ठीक है। तो एक होता है, इसको भी अपने तीन में डिवाइड किया था, Additive Additive जो फिक्सेबल होता है, Additive Dominance जो इसमें एक इंटर, इसमें Additive Additive में इंटर एलीलिक में दोनों जो होते हैं होमोजाइगस कंडीशन में होते हैं, जबकि Additive और Dominance के अंदर जो होता है एक होमोजाइगस का होगा और एक हेटेरोजाइगस का होगा, ठीक है। फिर अपन ने Dominance Dominance में देखा था, इसमें दोनों जो हेटेरोजाइगस कंडीशन में होते हैं ये फिक्सेबल नहीं होता है। सबसे पहले ये मोस्ट ध्यान रखना है कि Additive Additive जो होता है फिक्सेबल होता है, अपन ये सोचते हैं कि यार ये फिक्सेबल नहीं होगा। तो आज का ये डिस्कशन इतना ही था friends. Thank you friends, have a nice day.